Welcome to sociology classes. आज हम डिस्कस करने वाले हैं property यानी कि संपत्ति के बारे में। हमारी सोसाइटी में property का कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वजह से sociology में भी property और Property रिलेशन को समझना हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। एक एक सोसाइटी में property और उसके साथ जो रिलेशन है वो अलग होता है, इसका यूज़ हम किस तरीके से property को यूज़ कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें थोड़ा डिफरेंट हो सकता है। तो आज के इस क्लास में इसी property के बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम अलग-अलग तरीके का property के बारे में भी जानने की कोशिश करेंगे। फिर हम देखेंगे Property Relations के बारे में कि किस तरीके से हमारा सोसाइटी में Property Relations हो सकते हैं, इसके रिगार्डिंग अलग-अलग जो थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव है इसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। फिर देखेंगे property inheritance system, यानी कि property एक इंसान से दूसरे इंसान तक किस तरीके से ट्रांसफर होता है, इसका क्या रूल्स है, इसके बारे में भी हम यहाँ पर जानेंगे। अगर आप मेरे क्लासेस में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे आपको sociology रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस मिलेंगे। यहाँ पर बहुत सारे प्लेलिस्ट्स हैं, आप अपने ज़रूरत के हिसाब से प्लेलिस्ट चूज करके स्टडी कर सकते हो, आपको चीज़ें ढूंढने में आसानी होगी। तो चलिए आज का ये जो सेशन है ये हम शुरू करते हैं। हम पहले जानने की कोशिश करते हैं property हम एग्जैक्टली कौन सी चीज़ को कहते हैं। हम नॉर्मली समझते हैं कि property यानी कि हमारा जो जमीन जायदाद है, नॉर्मली हम उस चीज़ को ही property कहते हैं। अब हम थोड़ा सोशियोलॉजिकल डेफिनेशन की तरफ आगे बढ़ते हैं। मॉरिस जिन्सबर्ग ने property का थोड़ा बेहतर तरीके का डेफिनेशन दिया है। यहाँ पर property का मतलब है कुछ set of rights and obligations है, यानी कि आपके पास कोई भी सामान हो सकता है, वो मटेरियल चीजें हो सकती है या फिर नॉन मटेरियल चीजें भी हो सकती है, या फिर कोई भी एक पर्सन है जिसको आप अपनी property की तरह ट्रीट कर रहे हो। अब वो जो मटेरियल चीज या फिर नॉन मटेरियल चीज है उसका कंट्रोल आपके पास किस तरीके का है, किसी भी एक इंडिविजुअल या फिर ग्रुप के पास कोई भी एक सामान का कंट्रोल किस तरीके से रहेगा उसको हम मेनली कहते हैं property. अब वो जो कंट्रोल है उसके रिगार्डिंग कुछ राइट्स और कुछ ऑब्लिगेशंस भी रहेंगे। तो ये सारी चीजें मिलाकर जब हम चीजों को समझते हैं उसको हम property कहते हैं। जैसे अगर आप हम सोचे कि आपके पास अगर कोई ज़-, ज़मीन है वो आपकी property है, सेम तरीके से आपका जो मोबाइल फ़ोन है वो भी आपका property है। इसी तरीके से आप अगर आपका इंटेलेक्चुअल एबिलिटी की बात करो, आपके दिमाग की क्षमता, आपका नॉलेज, ये सारे चीज़ें भी आपका property है। कुछ property टेंजिबल हो सकती है यानी कि दिखाई दे सकती है, और कुछ property है जो दिखाई नहीं देती है लेकिन उसके रिगार्डिंग भी आपका राइट्स है। जैसे मैं यहाँ पर क्लासेस करा रहा हूँ, इसका कोई लीगल कोई एक सही जगह नहीं है, यानी कि यहाँ पर मैं एक प्लेटफॉर्म पे ये क्लासेस करा रहा हूँ, यहाँ पर किसी एक जगह पर इसको हम नहीं रख पा रहे हैं। तो यहाँ पर YouTube पे ये सारे क्लासेस है, तो ये मेरा property है, या फिर इसको कोई डाउनलोड करके दूसरे बार अपलोड तो नहीं कर सकेगा क्योंकि यहाँ पर कॉपीराइट है, यानी कि ये मेरी चीज़ें हैं, ये जो मैं क्लासेस करा रहा हूँ ये मेरा इंटेलेक्चुअल property है। तो इस तरीके से बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस है, और जो भी सामान है, छोटे हो या फिर बड़ा हो, हर कोई कुछ Property हम इसको समझ सकते हैं और इसके रिगार्डिंग इसका यूज़ को लेकर कुछ ना कुछ रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे और भी स्कॉलर्स हैं जिन्होंने property को डिफाइन करने की कोशिश की है। तो यहाँ पर property अगर हम एकदम property के बारे में बात करें तो ये हमारी सोसाइटी का एकदम बेसिक यूनिट है। हर सोसाइटी में इस तरीके का property की बात होती है। कहीं पर हम देखते हैं कि एक सिंगल इंसान एक property को रखता है, किसी भी जगह पर देखते हैं कि कम्युनिटी बेसिस पर ये property को रखा जाता है। खासकर जो ट्राइबल सोसाइटीज है यहाँ पर हम कम्युनिटी लिविंग देखते हैं। अगर हम शिफ्टिंग कल्टीवेशन की बात करें वहाँ पर भी लोग कम्युनिटी बेस्ड कल्टीवेशन भी करते हैं। तो यहाँ पर सोसाइटी में हमारा property एक बेसिक इंस्टीट्यूशन है और इस property के रिगार्डिंग हमारे पास कुछ कुछ राइट्स होते हैं। इसको स्टेट के द्वारा एनफोर्स किया जाता है और बहुत बार हमारे सोशल नॉर्म्स के द्वारा इसको गाइड भी किया जाता है। अब देखते हैं characteristics of property. Property basically हमारा ट्रांसफरेबल होता है, यानी कि हम property को एक इंसान से दूसरे इंसान तक ट्रांसफर कर सकते हैं। इसको हम सेल, एक्सचेंज या फिर गिफ्ट भी कर सकते हैं। कोई भी एक ओनर या फिर कोई ग्रुप ऑफ मेंबर अगर किसी property का ओनर होगा तो उसके पास लीगल राइट होंगे उसको ट्रांसफर करने के लिए। अब ये जो property है ये लिमिटेड है, ये इंक्रीज भी हो सकता है या फिर डिक्रीज भी हो सकता है। आप अगर आपका property बेच दोगे तो ये आपका property कम हो जाएगी, अगर आप अपना property में चीज़ें और भी खरीद लेते हो तो वो property बढ़ जाएगी। अब property में बहुत सारे राइट्स हमें मिलते हैं, यानी कि <clears throat> हम हमारे property में कुछ भी हमारे हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन इसके रिगार्डिंग कुछ ड्यूटीज़ भी है, यानी कि property यूज़ करने के कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। आप अपने हिसाब से आपके property को यूज़ नहीं कर सकते हो। यहाँ पर सोशल नॉर्म्स क्या कहते हैं या फिर हमारे कानून व्यवस्था हमें क्या कहती है, ये सारी चीज़ें भी बहुत ज़्यादा मायने रखती है।
यहाँ पर जो प्रॉपर्टी ओनर्स होते हैं उनका कुछ ऑब्लिगेशंस होते हैं जो सोशल नॉर्म के द्वारा गाइडेड भी होती है। अब ये जो property है ये टेंजिबल भी हो सकता है या फिर इनटेंजिबल, यानी कि कुछ property है जो दिखाई देती है जैसे हमारा पैसा या फिर हमारा ज़मीन, ये सारे चीज़ें टेंजिबल property है। और इनटेंजिबल property जैसे हमारा इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़, ये सारे इनटेंजिबल प्रॉपर्टीज़ है। अब देखते हैं types of property. हम बहुत सारे अलग-अलग तरीके का property देखते हैं, बहुत सारे अलग-अलग सोसाइटीज है जहां पर property का सिस्टम भी अलग है। अब यहाँ पर हम नॉर्मली चार तरीके का प्रॉपर्टीज देखते हैं। पहला है प्राइवेट Property. प्राइवेट Property यानी कि एक ऐसा property जो एक इंडिविजुअल या फिर एक ग्रुप के द्वारा ओन की जाती है, यानी कि उसका एक मालिक होगा और जिसके पास उसको यूज करने का राइट्स होंगे। यानी कि यहाँ पर जो प्राइवेट Property है किसी भी एक इंसान या फिर किसी भी एक ग्रुप का होगा। अब ये जो प्राइवेट Property का कॉन्सेप्ट है ये हमारा कैपिटलिस्ट इकोनॉमिक में सेंट्रल आइडिया है, यानी कि कैपिटलिज्म में हम देखते हैं कि ये प्राइवेट Property का कॉन्सेप्ट है और प्राइवेट Property को कैपिटलिज्म में एनकरेज भी किया गया है। फिर हम देखते हैं पब्लिक Property. पब्लिक Property यानी कि यहाँ पर जो भी सामान होंगे वो हम सभी मिलकर एक साथ यूज कर पाएंगे, यानी कि पब्लिकली ओन्ड। यहाँ पर जो भी चीजें हैं वो कलेक्टिवली हम इसको यूज कर सकते हैं। नॉर्मली ये जो पब्लिक Property है ये स्टेट या फिर कम्युनिटी के पास होता है और जिसका एक्सेस हर इंसान के पास होता है। जो भी इंसान उस सोसाइटी से बिलोंग करता है वो उसको एक्सेस कर पाता है। यहाँ पर पब्लिक Property का कॉन्सेप्ट ये है, मेन एम ये होता है कि सोसाइटी के जो भी मेंबर है हर कोई इसको यूज कर सके और उससे बेनिफिट उठा सके। जैसे हमारे पब्लिक पार्क्स है, रोड, गवर्नमेंट बिल्डिंग, ये सारे हर इंसान मिलकर इसको यूज कर सकते हैं। जैसे कोई भी एक प्लेग्राउंड होगा, अगर सरकारी प्लेग्राउंड होगा तो वहां पर हर कोई जाकर खेल सकता है, पब्लिक पार्क में हर कोई जाकर घूम सकता है। ये बेसिकली पब्लिक Property है जहां पर हर कोई इंसान इसको यूज कर सकता है, लेकिन इसका भी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। फिर देखते हैं कलेक्टिव Property. अब पब्लिक Property और कलेक्टिव Property दोनों अलग है। पब्लिक Property यानी कि यहाँ पर स्टेट के द्वारा ये गाइडेड होता है, उसके पास इसका कंट्रोल होता है। लेकिन जब हम कलेक्टिव Property की बात करते हैं तो यहाँ पर एक कम्युनिटी के लोग मिलकर इसका ओनर होते हैं, यानी कि यहाँ पर एक कम्युनिटी या फिर एक ग्रुप होगा जो लोग मिलकर एक property को ओन करते हैं। इस तरीके का property को कलेक्टिव Property कहा जाता है। यहाँ पर नॉर्मली हम जो इंडिजिनस कम्युनिटीज है, यानी कि जो ट्राइबल कम्युनिटीज है, वहां पर हम कलेक्टिव property देखते हैं। वो लोग एक साथ मिलकर एक जगह पर खेती करते हैं और वहां पर जो भी फसल उगती है वो हर कोई मिलकर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करता है। इस तरीके का जो property है इसको कलेक्टिव property कहा जाता है और <clears throat> कम्युनिज्म में भी इस तरीके का property का कॉन्सेप्ट था। अब पब्लिक property और कलेक्टिव property, इन दोनों को आप लोग जरा डिफरेंशिएट करने की कोशिश कीजिएगा। पब्लिक property यानी कि जो स्टेट के पास कंट्रोल होता है और जो कलेक्टिव property है वो कुछ ग्रुप ऑफ मेंबर या फिर एक कम्युनिटी के पास उसका कंट्रोल होता है और उस कम्युनिटी के मेंबर ही उसको यूज कर सकते हैं, लेकिन पब्लिक property को हर कोई यूज कर सकता है। फिर हम देखते हैं इंटेलेक्चुअल property. इंटेलेक्चुअल property यानी कि हमारा माइंड के द्वारा क्रिएट किए गए चीज़ें, हमारा इंटेलेक्चुअल एबिलिटी के द्वारा क्रिएट किए गया हुआ चीज़ों को हम इंटेलेक्चुअल property कहते हैं। यहाँ पर ये जो प्रॉपर्टीज है ये नॉर्मली इंटेंजिबल होते हैं, जैसे हमारा इन्वेंशन, लिटरेरी वर्क, सिंबल, ये सारी चीज़ें इंटेलेक्चुअल property है। जैसे सॉफ्टवेयर तैयार करना, ये भी इंटेलेक्चुअल property है। यहाँ पर जो भी ओनर होता है उसके पास कुछ लीगल राइट्स होते हैं ताकि इसको कोई दूसरा मिसयूज ना कर पाए। जैसे यहाँ पर हम कुछ पेटेंट या फिर कॉपीराइट्स देखते हैं जिसके द्वारा इंटेलेक्चुअल property को संभाला जाता है और इसको लीगल प्रोटेक्शन दी जाती है। अब देखते हैं ओनरशिप ऑफ property. अभी हमने जो types of property है पढ़ी है उसके साथ सिमिलर ही है ओनरशिप ऑफ property, यानी कि हमारा ओनरशिप property का किसके पास रहेगा। यहाँ पर पहला है कम्युनल ओनरशिप ऑफ property, यानी कि यहाँ पर एक कम्युनिटी मिलकर, एक ग्रुप मिलकर कोई भी एक property को ओन कर सकता है। फिर है प्राइवेट ओनरशिप ऑफ property, जहां पर एक इंडिविजुअल एक कोई भी एक property को ओन कर सकता है। फिर है पब्लिक ओनरशिप, जहां पर मेनली हमारा स्टेट या फिर गवर्नमेंट जिसके पास पावर होता है, जिसके पास property होता है और उसको हर किसी कोई इंसान इक्वली यूज कर सकता है, उसको हम कहते हैं पब्लिक ओनरशिप ऑफ property. अब ये जो पब्लिक ओनरशिप ऑफ property है ये हमें आजकल के टाइम पर भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। गवर्नमेंट के पास बहुत ज़्यादा चीज़ें होती है और ये सारी चीज़ें पब्लिकली यूज किया जा सकता है। अब देखते हैं Property Relation. Property Relation को हमें थोड़ा केयरफुली समझना होगा। Property Relation का डेफिनेशन हम पहले देख लेते हैं। Property relations are the social, legal and economic relationships that arise from the ownership and control of property. यानी कि Property relations वो सारे रिलेशनशिप है जहां पर सोशल, लीगल और इकोनॉमिक सिस्टम के द्वारा रिलेटेड रहते हैं लोग। यहां पर कोई भी एक property को किस तरीके से कंट्रोल किया जाएगा या फिर इसका ओनरशिप किसके पास रहेगा, ये सारे चीज़ें हमें प्रॉपर्टी रिलेशन से ही पता चलता है। हमारा अलग-अलग सोसाइटीज़ में, अलग-अलग गवर्नमेंट्स में हमारा प्रॉपर्टी रिलेशन डिफरेंट हो सकते हैं। हर जगह पर सेम प्रॉपर्टी का रिलेशन रहेगा ऐसा नहीं है। अब ये प्रॉपर्टी रिलेशन ही हमें बताता है कि ये प्रॉपर्टी का यूज करने का हक किसके पास रहेगा, इसको एक्सचेंज करना या फिर इसको बेच देना, ये सारे चीज़ों का हक किसका पास रहेगा, ये हमें प्रॉपर्टी रिलेशन ही बताते हैं। जैसे आपके पास कोई एक ज़मीन है, अब ये आप बेच सकोगे कि नहीं बेच सकोगे, ये डिपेंड करता है वहाँ पर आपके लीगल अथॉरिटी के ऊपर। यहाँ पर लीगल और सोशल कुछ चीज़ें होती है, जैसे फैमिली मेंबर का जो जायदाद है वो एक इंसान से किस इंसान को मिलेगा। जैसे अगर पेट्रियार्कल सोसाइटी हुआ तो यहाँ पर प्रॉपर्टी जो है जो वो बेटे को मिलेगी, लेकिन अगर मेट्रियार्कल सोसाइटी रहा तो ये प्रॉपर्टी मिलेगा बेटी को। तो इस तरीके से प्रॉपर्टी रिलेशन अलग-अलग जगह पर डिफरेंट हो सकती है। अब ये प्रॉपर्टी रिलेशन के द्वारा हम समझ सकते हैं कि सोशल हायरार्की में किसका ज़्यादा इंपॉर्टेंस है, किसका ज़्यादा डोमिनेंस है। यहाँ पर प्रॉपर्टी रिलेशन के जरिए ही हमारा सोसाइटी में इकोनॉमिक इनइक्वलिटी को भी बढ़ावा दिया जाता है, यानी कि किसके पास प्रॉपर्टी रहेगा ये पहले से ही प्री डिसाइडेड होता है। अब ये जो प्रॉपर्टी और प्रॉपर्टी रिलेशन है, ये यहाँ पर अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग तरीके से इस रिलेशनशिप को देखा जाता है। बाकी के जो वर्ल्ड है और इंडिया जो है, ये इनमें थोड़ा अंतर है। अगर हम ग्लोबल लेवल पे प्रॉपर्टी रिलेशन की बात करें, यहाँ पर हम नॉर्मली दो तरीके से इसको क्लासिफाई कर सकते हैं, कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट। कैपिटलिस्ट में मेनली प्राइवेट ओन्ड प्रॉपर्टी की बात की जाती है, प्राइवेट प्रॉपर्टी को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। लेकिन <clears throat> दूसरे तरफ है सोशलिस्ट, जहां पर पब्लिक ओन्ड प्रॉपर्टी के ऊपर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। स्टेट के पास सारा कंट्रोल रहेगा और स्टेट ही लोगों तक ये सारे प्रॉपर्टी देगा या फिर यूज़ करने का हक देगा, यहाँ पर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करेगा स्टेट। यहाँ पर कैपिटलिस्ट में प्राइवेट प्रॉपर्टी की बात होती है और सोशलिस्ट में पब्लिक प्रॉपर्टी की बात होती है। लेकिन इंडिया में ये दोनों के अलावा भी और भी अलग तरीके का प्रॉपर्टी का सिस्टम देखने को मिलता है।
एक है मिक्स्ड इकोनॉमी, जहां पर कैपिटलिस्ट और सोशलिस्ट ये दोनों को ही इक्वली इंपॉर्टेंस दी जाती है। कुछ जगहों पर कैपिटलिस्ट यानी कि पब्लिक प्राइवेट property की बात की जाती है और कुछ जगह पर हमारे पब्लिक property की बात की जाती है। और दूसरा जो मॉडल है और एक मॉडल है वो है गांधी जी का प्रिंसिपल। गांधी जी के प्रिंसिपल के द्वारा इंडिया बहुत ज़्यादा गाइडेड होता है। अब गांधी जी का प्रिंसिपल क्या है, यहाँ पर हम देख सकते हैं ट्रस्टीशिप का कॉन्सेप्ट दिया है, यानी कि हम जिसके पास ज़्यादा पैसा है वो अपनी स्वेच्छा से दूसरों को अपने property दान करेगा। या फिर यहाँ पर ओशनिक सर्कल की बात होती है, यहाँ पर डिसेंट्रलाइजेशन की बात होती है, अलग-अलग तरीके का प्रिंसिपल के बारे में बात की है ताकि हमारे जो समाज व्यवस्था में जो भी लोग हैं हर किसी को पैसा मिले और हर कोई हमारे इतना ज़्यादा गरीब ना रहे। तो यहाँ पर गांधी जी का प्रिंसिपल बाकी सारे प्रिंसिपल से थोड़ा डिफरेंट है। तो यहाँ पर गांधी जी का जो क्लास है मैंने ऑलरेडी पहले करा के रखी है, आप लोग वो क्लास देख सकते हो, वहाँ से गांधी जी के रिलेटेड जो भी इंफॉर्मेशन है वो सारे चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएगी। अब ये जो Property रिलेशन है, Property रिलेशन के रिगार्डिंग बहुत सारे थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स है, बहुत सारे थ्योरिस्ट्स है जिन्होंने अलग-अलग तरीके से Property रिलेशन को समझने की कोशिश की है। यहाँ पर हम देखते हैं मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव। मार्क्सिस्ट पर्सपेक्टिव यानी कि यहाँ पर कार्ल मार्क्स के पर्सपेक्टिव की बात की जा रही है। कार्ल मार्क्स ने Property रिलेशन को ही हमारा क्लास रिलेशन का फाउंडेशन समझा है। यहाँ पर उन्होंने कैपिटलिज्म को स्टडी किया है। उनके हिसाब से कैपिटलिज्म में हमें दो तरीके का ग्रुप देखने को मिलता है। एक होता है बोर्जुआ, जिसके पास ओनरशिप होता है मींस ऑफ प्रोडक्शन का, और दूसरा ग्रुप होता है प्रोलेटेरिएट, जो बेसिकली उस प्रोडक्शन प्रोसेस में काम करता है, यानी कि ये लोग वर्किंग क्लास है। एक है कैपिटलिस्ट क्लास जिसके पास पैसा है, जिसके पास ओनरशिप ऑफ प्रोडक्शन है, और दूसरा है प्रोलेटेरिएट जिनको हम वर्किंग क्लास कहते हैं, वो लोग जहां पर काम करते हैं। अब यहाँ पर Property रिलेशन प्राइवेटली ओन्ड होती है, यानी कि कैपिटलिज्म में कार्ल मार्क्स के हिसाब से Property प्राइवेटली ओन्ड होती है। यहाँ पर कार्ल मार्क्स के हिसाब से यही हमारे एक्सप्लॉयटेशन का भी कारण है। जो ओनर्स है वो अपने ज़्यादा से ज़्यादा पैसे कमाने के लिए जो वर्कर्स है उनको बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉयट करती है। तो यहाँ पर Property रिलेशन ये दोनों ग्रुप के बीच में है। उन्होंने फर्दर सोचा था कि हमारा जो सोसाइटी है यहाँ पर रिवोल्यूशन आएगा, रिवोल्यूशन आने के बाद हमारी सोसाइटी में कैपिटलिज्म के बाद हमारे सोसाइटी में सोशलिज्म आएगा, जहां पर हमारी समाज व्यवस्था में जो जमीन है वो अब पब्लिकली ओन्ड होगी, स्टेट सारे चीज़ों को कंट्रोल करेगा। और ये जो कार्ल मार्क्स का पर्सपेक्टिव है वो हम अगले क्लास मोड ऑफ प्रोडक्शन के क्लास में इसको थोड़ा और डिटेल में समझेंगे। फिर हम देखते हैं वेबरियन पर्सपेक्टिव। वेबरियन पर्सपेक्टिव यानी कि मैक्स वेबर का पर्सपेक्टिव। मैक्स वेबर ने चीज़ों को थोड़ा और डिफरेंट तरीके से समझने की कोशिश की थी। उनके हिसाब से जो property राइट्स है इसको रेगुलेट किया जाता है ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम के जरिए, यानी कि यहाँ पर एक हायरार्किकल सिस्टम है, यहाँ पर बहुत सारे ऑफिसर्स होंगे जिनका हायरार्किकल सिस्टम है और इसके हायरार्किकल सिस्टम के द्वारा एक लीगल फ्रेमवर्क तैयार करके हमारे property राइट्स को रेगुलेट किया जाएगा। यहाँ पर जो property ओनरशिप है वो स्टेटस और पावर के जरिए भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होती है। यहाँ पर मेनली लीगल रैशनल अथॉरिटी के जरिए हमारी सोसाइटी का जो property रिलेशन है इसको समझने की बात की गई है। फिर हम देखते हैं फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव। फंक्शनलिस्ट जो होते हैं वो सारे चीज़ों का फंक्शन ही देखने की कोशिश करते हैं। इसी तरीके से हमारा जो property रिलेशन है इसको भी वो लोग एक सही तरीके से देखते हैं, यानी कि सोसाइटी में जो property रिलेशन है ये नेसेसरी है हमारी सोसाइटी की एग्जिस्टेंस के लिए। हमारी सोसाइटी में हमारा property relations हमें एक ऐसा सिस्टम देती है जिसके जरिए हमें कुछ रिवार्ड या फिर इंसेंटिव्स मिलते हैं और लोग हमारी सोसाइटी में इकोनॉमिक प्रोडक्शन और इनोवेशन में कंट्रीब्यूट करने की कोशिश करें। यानी कि कोई एक इंसान अपने property पाने के लिए या फिर property को हथियार अपने पास रखने के लिए, अपने property को बढ़ाने के लिए वो काम करता जाएगा और प्रोडक्शन प्रोसेस में अपना योगदान देगा, साथ ही साथ सोसाइटी के लिए बेहतर इनोवेशंस भी करेगा। यानी कि फंक्शनलिस्ट पर्सपेक्टिव हमें एक property का, property को रखने का एक फंक्शनलिस्ट व्यू देता है जहां पर हर किसी चीज का एक प्रॉपर फंक्शन है। अब यहाँ पर सारे पर्सपेक्टिव हमने देखे हैं, यहाँ पर हम मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में किस तरीके का चीज़ें देखते हैं। हम अगर हमारी कॉन्टेम्पोररी सोसाइटी की बात करते हैं तो यहाँ पर जो property रिलेशन है ये आजकल बहुत ही कॉम्प्लेक्स हो गई है। यहाँ पर डिजिटल इकोनॉमी के डेवलपमेंट के वजह से हमारा जो इंटेलेक्चुअल property है इसका इंपॉर्टेंस आजकल बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। हम आजकल ऑनलाइन में ही ज़्यादातर काम करते हैं, इस वजह से इंटेलेक्चुअल property को रखना, इसके लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस तैयार करना बहुत इंपॉर्टेंट हो गए हैं। तो मॉडर्न टाइम पीरियड पे डिजिटल इकोनॉमिक्स बहुत इंपॉर्टेंट बन गई है और इंटेलेक्चुअल property के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान भी दिया जा रहा है। अब ये सारे चीज़ों के वजह से हमारा जो सोसाइटी है यहाँ पर इनइक्वलिटी का इशू बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। यहाँ पर जो लैंड डिस्ट्रीब्यूशन है या फिर access to house, resource control, ये सारे चीज़ें बहुत ज़्यादा शेप शेप की जाती है इस इंटेलेक्चुअल property के ज़रिए। यहाँ पर हमारा आज के टाइम पर सोशल जस्टिस और इकोनॉमिक फेयरनेस की बहुत सारे बातें की जाती है। अलग अलग थिंकर्स अलग तरीके से इस चीज़ को डिस्क्राइब करते हैं। अगर इन जनरल हम सारे चीज़ों को कंबाइन करके समझे तो आज की इकोनॉमी एक ऐसा property रिलेशन हमें दिखाता है जहाँ पर लोग इंटेलेक्चुअल property के ऊपर डिपेंड करते हैं और property ओन बेसिकली नॉर्मली हमारा प्राइवेट होता है, लेकिन फिर भी पब्लिक property हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, यानी कि गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल किया गया property बहुत ज़्यादा आजकल देखी जाती है। आप लोग देखोगे कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के ऊपर आजकल बहुत ज़्यादा टैक्स लगाया जा रहा है, यहाँ पर ऑनलाइन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है। तो यहाँ पर मॉडर्न कॉन्टेक्स्ट में इंटेलेक्चुअल property और डिजिटल इकोनॉमिक्स के ऊपर जोर दिया गया है। अब अब अगर हम ये सारे चीज़ों को एक साथ समझने की कोशिश करें, यहाँ पर हम यही कह सकते हैं कि जो property और Property Relation है हमारी सोसाइटी को समझने के लिए, हमारा सोशल स्ट्रक्चर को समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर किसके पास पावर होगा, वेल्थ होगा, अपॉर्चुनिटी होगा सोसाइटी में, ये सारे चीज़ें डिसाइड किया जाता है property और Property Relation के जरिए। जिसके पास जितने ज़्यादा property होगा उसके पास उतने ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़, वेल्थ और पावर भी होंगी। तो आज के क्लास में मैंने ओवरऑल कोशिश की है कि आप लोगों को property और Property Relation के बारे में समझा सकूं। तो अब हम थोड़ा देखते हैं property inheritance system के बारे में। Property inheritance system यानी कि हमारा property एक इंसान से दूसरे इंसान तक किस तरीके से ट्रांसफर होती है। यहाँ पर अलग-अलग फैमिली के हिसाब से, अलग-अलग फैमिली के सिस्टम के बेसिस पे property का इनहेरिटेंस सिस्टम डिफरेंट होते हैं। हम नॉर्मली दो तरीके का property inheritance system देखते हैं, एक है पेट्रिलिनियल फैमिली, दूसरा है मेट्रिलिनियल फैमिली। पेट्रिलिनियल फैमिली में जो property है वो जाता है मेल मेंबर के जरिए, यानी कि यह जो ट्रेस की जाती है वो मेल मेंबर के जरिए। जैसे ग्रैंडफादर से फादर को जमीन मिली है, फिर फादर से सन, फिर सन से ग्रैंडसन, इस तरीके से मेल लाइन में ही property को इनहेरिट किया जाता है। यानी कि जो property मिलेगा यहाँ पर सिर्फ लड़कों को मिलेगा, यहाँ पर लड़कों को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, मेल मेंबर्स को इंपॉर्टेंस दी जाती है, फीमेल मेंबर्स का यहाँ पर इंपॉर्टेंस नहीं है। और दूसरे तरीके का जो property inheritance system है वो है मेट्रिलिनियल फैमिली। मेट्रिलिनियल सिस्टम में फीमेल को इंपॉर्टेंस दी जाती है, यहाँ पर जो property मिलता है वो फीमेल्स को मिलती है।
जैसे यहाँ पर ग्रैंड मदर, मादर से मादर, ग्रैंड मदर से मादर, मादर से डॉटर और डॉटर से फिर ग्रैंड डॉटर, इस तरीके से फीमेल लाइन में यहाँ पर चीज़ें property को इनहेरिटेंस हम देखते हैं। ये जो सिस्टम है मेट्रिलिनियल फैमिली का सिस्टम, ये हर जगह पर सेम नहीं है। यहाँ पर अलग-अलग जगहों पर, बहुत ही कम जगहों पर मेट्रिलिनियल फैमिली का सिस्टम हम देखते हैं। जैसे नॉर्थ ईस्ट का खासी और गारो, इनके बीच में हम ये मेट्रिलिनियल फैमिली का सिस्टम देखते हैं। अब अगर हम आज के टाइम पीरियड पर प्रैक्टिकली property inheritance system की बात करें, इंडिया का कानून का बात करें, तो यहाँ पर property मेल और फीमेल दोनों को ही मिलता है, दोनों का ही इक्वल राइट होता है बाय लॉ। इस वजह से हम देखते हैं कि आज के टाइम पर जब भी property का बंटवारा होता है, भाई बहन यानी कि मेल फीमेल मेंबर दोनों को ही इक्वली हक मिलता है। लेकिन जब हम पुराने तरीके का रूल्स और रेगुलेशन की बात करते हैं, वहां पर पेट्रिलिनियल और मेट्रिलिनियल इस तरीके का सिस्टम हमें देखने को मिलता है। अब ये जो property inheritance system है, इसको इरावती कार्वे ने डिटेल में डिस्कस की थी। उन्होंने देखा था कि इंडिया में इस property inheritance system का भी दो पार्ट है, एक है दया भागा, दूसरा है मिताक्षरा। अब property किसके पास जाएगी, यानी कि अब एग्जाम्पल ले लो कि कोई भी एक पिता है, उसके पास property है, उसके उनमें से property बाकी लोगों को किस तरीके से मिलेगा, इसका भी कुछ रूल्स है। इसके रिगार्डिंग हम दो तरीके का रूल्स देखेंगे। एक है दया भागा, जहां पर आफ्टर डेथ की बात की जाती है। ये मेनली बिहार और बंगाल में प्रैक्टिस की जाती है। यहाँ पर जो property है वो इंसान के यानी कि पिता के मरने के बाद ही सिर्फ बेटा या फिर बेटी को मिलेगी। यहाँ पर जो property मिलेगी वो आफ्टर डेथ, मरने के बाद ही property बाकी फैमिली मेंबर्स को मिलेगी। लेकिन दूसरी तरफ है मिताक्षरा, जहां पर बाय बर्थ कोई भी एक बच्चा property को इनहेरिट कर लेता है। यहाँ पर हिंदू रूल्स के हिसाब से मिताक्षरा को फॉलो किया जाता है, जहां पर property बाय बर्थ एक सन को मिल जाती है, यानी कि अगर पिता के पास property है तो बाय बर्थ उसके बेटा भी उस property का हक ले सकता है, बाय बर्थ उसको भी property मिलेगा। ये जो चीज़ें मैंने आज पढ़ाई है, ये सारी चीज़ें आप लोग थोड़ा केयरफुली देखिएगा। यहाँ पर अलग-अलग जगहों से मैंने चीज़ों को लाकर इस property का एक क्लास को प्रिपेयर किया है। आप लोगों के लिए थोड़े बहुत मेहनत करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो ये जो क्लासेस है, आशा करता हूँ ये क्लासेस आप लोगों को बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, खासकर आपकी UGC NET exam के लिए।
तो आज का क्लास मैं यहाँ पर ही ख़त्म करता हूँ। अगर क्लासेस आप लोगों को अच्छी लग रही है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा अगर कोई मॉडिफिकेशन की ज़रूरत है या फिर कोई भी और भी क्लासेस आप लोगों को रिक्वायर है। तो ये जो वीडियो है इसको लाइक और शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि शेयरिंग इज़ केयरिंग। मिलते हैं अगली सेशन में, तब तक अच्छे रहिए, स्वस्थ रहिए और लोगों में प्यार बांटते रहिए। जय हिंद।